श्रीमद् भागवत महापुराण स्कंद आठ कथा सोलह। श्री सुखदेव जी कहते हैं, परीक्षित, जब देवता इस प्रकार भाग कर छिप गए और दैत्यों ने स्वर्ग पर अधिकार कर लिया, तब वेद माता देव माता अदिति को बड़ा दुख हुआ। वे अनाथ सी हो गईं। एक बार बहुत दिनों के बाद जब परम प्रभावशाली कश्यप मुनि की समाधि टूटी, तब वे अदिति के आश्रम पर आए। उन्होंने देखा कि ना तो वहाँ सुख शांति है, न किसी प्रकार का उत्साह, न सजावट ही। परीक्षित, जब वे वहाँ जाकर आसन पर बैठ गए और अदिति ने विधि पूर्वक उनका सत्कार कर लिया, तब वे अपनी पत्नी अदिति से, जिनके चेहरे पर बड़ी उदासी छाई थी, बोले, कल्याणी, इस समय संसार में ब्राह्मणों पर कोई विपत्ति तो नहीं आई है? धर्म का पालन तो ठीक ठीक होता है। काल के कराल गाल में पड़े हुए लोगों का कुछ अमंगल तो नहीं हो रहा? प्रिय, गृहस्थ गृहस्थ आश्रम तो लोग योग नहीं कर सकते, उन्हें भी योग का फल देने वाला है। इस गृहस्थ आश्रम में रहकर धर्म, अर्थ और काम के सेवन में किसी प्रकार का विघ्न तो नहीं हो रहा? यह भी संभव है कि तुम कुटुंब के भरण पोषण में व्यग्र रही हो, अतिथि आए हों और तुमसे बिना सम्मान पाए ही लौट गए हों। तुम खड़ी होकर उनका सत्कार करने में असमर्थ रही हो, इसी से तो तुम उदास नहीं हो रही। जिस घरों में आए हुए अतिथि का जल से भी सत्कार नहीं किया जा सकता और वे यदि ऐसे ही लौट जाते हैं तो वे घर अवश्य ही गीदड़ों के घर के समान है। प्रिय, संभव है मेरे बाहर चले जाने पर तुम्हा कभी तुम्हारा चित्त उद्विग्न रहा हो और समय पर तुमने हविष्य से अभियों में हवन न किया हो। सर्वदेव में भगवान के मुख हैं ब्राह्मण और अन्य गृहस्थ पुरुष यदि इन दोनों की पूजा करता है तो उसे उन लोगों की प्राप्ति होती है जो समस्त कामनाओं को पूर्ण करने वाला है। प्रिय, तुम तो सर्वदा प्रसन्न रहती हो, परंतु तुम्हारे बहुत से लक्षणों में मैं देख रहा हूँ कि इस समय तुम्हारा चित्त अस्वस्थ है। तुम्हारे सब लड़के तो कुशल मंगल है ना? अदिति ने कहा, भगवान, ब्राह्मण, गौ, धर्म और आपकी यह दासी सब सकुशल है। मेरे स्वामी, यह गृहस्थ आश्रम हो अर्थ, धर्म, काम की साधना में परम सहायक। प्रभु, आपके निरंतर स्मरण और कल्याण कामना से अग्नि, अतिथि, सेवक, भिक्षुक और दूसरे याचकों का भी मैंने तिरस्कार नहीं किया। भगवान, जब आप जैसे प्रजापति मुझे इस प्रकार धर्म पालन का उपदेश करते हैं, तब भला मेरे मन की ऐसी कौन सी कामना है जो पूरी न हो जाए।
आर्यपुत्र, समस्त प्रजा, वह चाहे सत्वगुणी, रजोगुणी, तमोगुणी, आपकी ही संतान है। कुछ आपके संकल्प से उत्पन्न हुए हैं और कुछ शरीर से। भगवत, इसमें संदेह नहीं है कि आप सब संतानों के प्रति चाहे असुर हो या देवता, एक सा भाव देखते हैं, सब है। तथापि स्वयं परमेश्वर भी अपने भक्तों की अभिलाषा पूर्ण किया करते हैं। मेरे स्वामी, मैं आपकी दासी हूँ, आप मेरी भलाई के संबंध में विचार कीजिए। मर्यादा पालक प्रभु, शत्रुओं ने हमारी संपत्ति और रहने का स्थान तक छीन लिया है, आप हमारी रक्षा कीजिए। बलवान दैत्यों ने मेरे ऐश्वर्य, धन, यश और पद छीन लिया और हमें
है तथा हमें घर से बाहर निकाल दिया है। इस प्रकार मैं दुख के समुद्र में डूब रही हूँ। आपसे बढ़कर हमारी भलाई करने वाला और कोई नहीं है। इसलिए मेरे हितैषी स्वामी, आप सोच विचार करके संकल्प से ही मेरे कल्याण का कोई ऐसा उपाय कीजिए जिससे कि मेरे पुत्रों को वे वस्तुएँ प्राप्त फिर से हो जाए।
श्री सुखदेव जी कहते हैं, इस प्रकार अदिति ने जब कश्यप जी से प्रार्थना की तब वे कुछ बोलते हैं, बड़े आश्चर्य की बात है, भगवान की माया भी कैसी प्रबल है। यह सारा जगत स्नेह की रज्जुओं से बंधा है। कहाँ यह पंचभूतों से बना हुआ अनात्मा शरीर और कहाँ प्रकृति से परे आत्मा। न किसी का कोई पति है, न पुत्र, न संबंधी। मोह ही दुख मनुष्य को नचा रहा है। तुम संपूर्ण प्राणियों के हृदय में विराजमान अपने भक्तों के दुख को मिटाने वाले जगत गुरु वासुदेव की आराधना करो। वे बड़े दीन दयालु हैं, अवश्य ही तुम्हारी कामनाएँ पूर्ण करेंगे। मेरा यह निश्चय है कि भगवान को की भक्ति कभी व्यर्थ नहीं होती, इसके सिवा कोई दूसरा उपाय नहीं है। तब अदिति ने पूछा, भगवान, मैं जगदीश्वर भगवान की आराधना किस प्रकार करूं जिससे वे सत्य संकल्प प्रभु मेरे मनोरथ पूर्ण करें? पतिदेव, मैं अपने पुत्रों के साथ बहुत ही दुख भोग रही हूँ, जिससे वे शीघ्र ही मुझ पर प्रसन्न हो जाए। उनकी आराधना का सही विधि बताइए। तब कश्यप जी ने कहा, देवी, जब मुझे संतान की कामना हुई तब मैंने भगवान ब्रह्मा जी से ही बात पूछी थी। उन्होंने मुझे भगवान को प्रसन्न करने वाले जिसका उपदेश दिया था, मैं वही तुम्हें बतलाता हूँ। फाल्गुन के माह में शुरू में पक्ष में यानी शुक्ल पक्ष में बारह दिन तक केवल दूध पीकर रहो और परम भक्ति से भगवान कमल नयन की पूजा करो। अमावस्या के दिन यदि मिल सके तो सुअर की खोदी हुई मिट्टी से अपना शरीर मलकर नदी में स्नान करो। उसमें यह मंत्र पढ़ना चाहिए, हे देवी, प्राणियों को स्थान देने की इच्छा से बराह भगवान ने रसातल से तुम्हारा उद्धार किया था। तुम्हें मेरा नमस्कार है, तुम मेरे पापों को नष्ट कर दो। इसके बाद
अपने नित्य और नैमित्तिक नियमों को पूरा करके एकाग्रचित्त से मूर्ति, वेदी, सूर्य, जल, अग्नि और गुरुदेव के रूप में भगवान की पूजा करो और इस प्रकार स्तुति करो। प्रभु, आप सर्वशक्तिमान है, अंतर्यामी है, अब आराधनीय है। समस्त प्राणी आप में और आप समस्त प्राणियों में निवास करते हैं। इसी से आपको वासुदेव कहते हैं। आप समस्त चराचर जगत और उसके कारण के साक्षी है। भगवान, मेरा आपको नमस्कार है। आप अव्यक्त और सूक्ष्म हैं। प्रकृति और पुरुष के रूप में भी आप ही स्थित हैं। आप 24 गुणों को जानने वाले और गुणों की संख्या करने वाले सांख्य शास्त्र के प्रवर्तक हैं। आपको मेरा नमस्कार है। आप वह यज्ञ हैं जिनके प्रायणी और उदयनी ये दो कर्म सिर हैं। प्रातः, मध्यान्ह और साय ये तीन सवन ही तीन पाद हैं। चारों वेद चार सिंह हैं। गायत्री आदि सात छंद ही सात हाथ है। यह धर्म में वृषभ रूप यज्ञ वेदों के द्वारा प्रतिपादित है और इसकी आत्मा हूँ स्वयं आप। आपको मेरा नमस्कार है। आप ही लोक कल्याणकारी शिव और आप ही प्रलयकारी रुद्र हैं। समस्त शक्तियों को धारण करने वाले भी आप हैं। आपको मेरा बार बार नमस्कार है। आप समस्त विद्याओं के अधिपति एवं भूतों के स्वामी हैं। आपको नमस्कार है। आप ही सबके प्राण और आप ही इस जगत के स्वरूप हैं। आप योग के कारण तो हैं, स्वयं योग और उनसे मिलने वाले ऐश्वर्य भी आप हैं। हे हिरण्यगर्भ, आपके लिए मेरा नमस्कार है। आप ही आदि देव हैं, सबके साक्षी हैं। आप ही नारायण ऋषि के रूप में प्रकट स्वयं भगवान हैं। आपको मेरा नमस्कार है। आपका शरीर मरकत मणि के समान सांवला है। समस्त संपत्ति और सौंदर्य की देवी लक्ष्मी आपकी सेविका है। पीताम्बरधारी केशव, आपको मेरा बार बार नमस्कार है। आप सब प्रकार के वर देने वाले, वर देने वालों में श्रेष्ठ तथा जीवों के एकमात्र वर्णीय है। यही कारण है कि धीर विवेकी पुरुष अपने कल्याण के लिए आपके चरणों की रज की उपासना करता है, जिनके चरण कमलों की सुगंध प्राप्त करने की लालसा से समस्त देवता और स्वयं लक्ष्मी जी भी सेवा करती रहती हैं। वे भगवान मुझ पर प्रसन्न हो। प्रिय भगवान ऋषिकेश का आह्वान करने पहले ही कर लो, फिर इन मंत्रों के द्वारा पाद्य आचमन आदि के साथ श्रद्धापूर्वक मन लगाकर पूजा करो। गंधमाला आदि से पूजा करके भगवान को दूध से स्नान कराओ। इसके बाद वस्त्र, यज्ञोपवीत, आभूषण, पाद्य आचमन, गंध, धूप आदि के द्वारा द्वादश अक्षर मल से भगवान को पूजो। यदि सामर्थ्य हो तो दूध में पकाए हुए तथा गुड़ मिले हुए चावल, साली के चावल का नैवेद्य लगाओ और उसी का द्वादश अक्षर मंत्र से हवन करो। उस नैवेद्य को भगवान के भक्तों में बांट दो या स्वयं पालो। आचमन और पूजा के बाद तांबुल निवेदन करो। 108 बार द्वादश अक्षर मंत्र का जप करो। स्तुतियों के द्वारा भगवान का स्तवन करो। प्रदक्षिणा करके बड़े प्रेम और आनंद से भूमि पर लौटकर दंडवत प्रणाम करो। निर्माल्य को सिर से लगाकर देवता का विसर्जन करो। कम से कम दो ब्राह्मणों को यथोचित रीति से स्वीकार भोजन कराओ और दक्षिणा आदि उनका सत्कार करो। इसके बाद उनसे आज्ञा लेकर अपने इष्ट मित्रों के साथ बचे हुए अन्न को स्वयं ग्रहण करो। इस, उस दिन ब्रह्मचर्य से रहे और दूसरे दिन प्रातःकाल ही खाना आदि करके पवित्रता पूर्वक पूर्वोक्त विधि से एकाग्र होकर भगवान की पूजा करो। इस प्रकार जब तक वह व्रत समाप्त न हो तब तक दूध से स्नान कराकर प्रतिदिन भगवान की पूजा करो। भगवान की पूजा में आदर बुद्धि रखते हुए केवल प्र, प्रयोजति रहकर यह व्रत करना चाहिए। पूर्ववत प्रतिदिन हवन ब्राह्मण भोजन भी कराना चाहिए। इस प्रकार बारह दिन तक प्रतिदिन भगवान की आराधना, होम और भोजन कराती रहो, पूजा करो और ब्राह्मण फाल्गुन शुक्ल प्रतिपदा से लेकर त्रयोदशी पर्यंत ब्रह्मचर्य से रहे, पृथ्वी पर शयन करे और तीनों समय स्नान करे, झूठ ना बोले, पापियों से बात ना करे, पाप की बात ना करे, छोटे बड़े सब प्रकार के भोगों का त्याग कर दे, किसी भी प्राणी को किसी भी प्रकार का कष्ट ना पहुंचाए, भगवान की आराधना में ही लगे रहो। त्रयोदशी के दिन विधि जानने वाले ब्राह्मणों के द्वारा शास्त्रोक्त विधि से भगवान विष्णु को पंचामृत स्नान कराओ और उस दिन धन का संकोच छोड़कर भगवान की बहुत बड़ी पूजा करनी चाहिए। दूध में चरु यानी खीर पकाकर विष्णु भगवान को अर्पित करना चाहिए। अत्यंत एकाग्र चित्त से उसी पकाए हुए चरु के द्वारा भगवान का भजन करना चाहिए, यजन करना चाहिए और उनको प्रसन्न करने वाले गुणयुक्त तथा स्वादिष्ट नैवेद्य अर्पित करना चाहिए। इसके बाद ज्ञान संपन्न आचार्य और ऋषियों को वस्त्र, आभूषण, गौ आदि देकर संतुष्ट करना चाहिए। प्रिय, इसे भी भगवान की आराधना समझो। प्रिय आचार्य और ऋषि जनों को शुद्ध, सात्विक और गुणयुक्त भोजन ही कराना चाहिए। दूसरे ब्राह्मण और आए हुए अतिथियों को भी अपनी शक्ति के अनुसार भोजन कराना चाहिए। गुरु और ऋषि जनों को यथोचित दक्षिणा देनी चाहिए। जो चांडाल आदि अपने आप वहाँ आ गए हों उन सभी को तथा दीप, अंधे और असमर्थ पुरुषों को भी अन्न आदि देकर संतुष्ट करना चाहिए। जब सब लोग खा चुके हों तब जब उनके सत्कार को भगवान की प्रसन्नता का साधन समझते हुए अपने भाई बंधुओं के साथ स्वयं भोजन करें। प्रतिपाद से ले प्रतिपदा से लेकर त्रयोदशी तक प्रतिदिन नाच गान, बाजे गाजे, स्तुति स्तवन और भगवान की कथाओं से भगवान की पूजा करें, करावे। प्रिय, इस भगवान की श्रेष्ठ आराधना है यह और इनका नाम है पयोव्रत। ब्रह्मा जी ने मुझे जैसा बताया था वैसा ही मैंने आज तुम्हें बता दिया। देवी, तुम भाग्यवती हो। अपनी इंद्रियों को बस में करके शुद्ध भाव एवं श्रद्धापूर्वक चित्त से इस प्रकार का भली भांति अनुष्ठान करो और इसके द्वारा अविनाशी भगवान की आराधना करो। कल्याणी, यह व्रत भगवान को संतुष्ट करने वाला है, इसीलिए इसका नाम सर्वयज्ञ और सर्वव्रत है। यह समस्त तपस्याओं का सार और मुख्य दान है, जिससे भगवान प्रसन्न होते हैं। वे ही सच्चे नियम हैं, वे ही उत्तम यम हैं और वे ही वास्तव में तपस्या, दान, व्रत और यज्ञ हैं। इसलिए देवी, संयम श्रद्धा से तुम इस व्रत का अनुष्ठान करो। भगवान शीघ्र ही तुम पर प्रसन्न होंगे, तुम्हारी अभिलाषा को पूरी करेंगे। श्रीमद् भागवत महापुराण स्कंद आठ अध्याय सोलह समाप्त हुआ। हम आपसे कल मिलेंगे अगले अध्याय के साथ। पसंद आ रहा हो तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।